नमस्कार दोस्तो हमारे यूटूब चैनल में आप सभी का स्वागत है दोस्तो 150 साल पुराना ये महल आज भी है अपनी भव्यता और नकास्यों के लिए देश-देश में मश्हूर दोस्तो अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको हमारी हर आने वाली वीडियो की अपडेट मिलती रहे तो दोस्तो चलिए शुरू करते हैं क्या आपने कभी किसी ऐसे महल के बारे में सुना है जो करीब 150 साल से बना हो लेकिन उसकी रंगोरोत आज भी ऐसी हो कि देखने वालों को ऐसा लगे कि यह है अभी कुछ समय पहले ही बना हो ठीक ऐसा ही एक महल जिसके बारे में हम आपको पताने जा रहे हैं हम बात कर रहे हैं सिंधिया राजगराने के कवालियर इस्थित निवास जय विलास पहले इसकी करीब 150 साल से पुराना 400 कमरों के साथ बना यह महल आज भी लोगों को आकर शित करता है जिसमें आज भी राजविंश का परिवार निवास करता है इस महल का निर्मान महराज़ जियाजी राव सिंधिया ने 1864 में करवाया था यह कोई आम महल नहीं है करीब 150 साल पहले इसे पनाने का खर्च एक करोडू पे आया था इस महल की मजबूती नापने के लिए उस समय करीब 10 हाथियों की मदद लेनी पड़ी थी दूर से देखने पर एक बार तो महल ऐसा लगता है मानो संग मरमर का बना हो दोस्तो इस महल में 400 कमरे हैं वहीं इमारत के 40 कमरों के एक हिस्ते को अब म्यूजियम का रूप दे दिया है जीवाजी राव सिंधिया म्यूजियम में सिंधिया राजवन्ष और कवालियर की एतिहासिक विरासत को सहेज कर रखा गया है जैविलास पेलेस के रोयल दर्बार होल की छट में 140 साल से 3.5 तन का जूमर टंगा हुआ है यह सुनने में ही नहीं देखने के बाद भी आज के जमाने में अजूबा ही लगता है दोस्तो जैविलास पेलेस करीब 12 लांक 40,771 वर्क फीट में फैला हुआ है इस महल में बोरंग जेब और साजां की तलवार भी मुझूद है महल के टाइनिंग टेवल पर एक चांदी की ट्रेन मेहमानों को खाना परोस्ती है दोस्तो आपको हमारी यह वीडियो कैसी लगी प्लीज अमें कमेंट कर जुरूर बताएं और हमारी इस वीडियो को शेयर वे लाइक जुरूर करें धन्यवाद